सरीर में दिखाई देने वाले ये पांच बदलाव बताते हैं कि तीन गुना तक बढ़ गया है आपके लिवर का साइज नजर अंदाज करने पर फट सकता है आपका लिवर नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों जब भी सरीर के सबसे जरूरी अंगों की बात होती है तो हमारा ध्यान दिल, दिमाग, किडिनी की ही तरफ जाता है और हाल ही में कुरोना के कारण लोग फेफ़रों के स्वास्त की बात करने लगे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक अंग ऐसा भी है जिसके बिना इंसानी सरीर की कलपना करना भी मुस्किल है इस अंग का नाम है लीवर जो आपके सरीर में सालेंटली काम करता है आपके सरीर में खाना पच रहा है या नहीं जिसका संपूर्ण कारे देखने का काम होता है लेकिन क्या होता है जब आपके लीवर का आकार बढ़ने लगता है और आपको अंदाजा भी नहीं होता है कि कैसे आपका लीवर खराब होना सुरू हो जाता है आपका खराब खानपान और खराब जीवन से लिए आपके लीवर को बीमार बनाने का काम करती है और धीरे धीरे लीवर का साइज बढ़ने लगता है अगर समय पर उपचार नहीं कराय जाता है तो लीवर का आकार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और लीवर फटने की परे लगा है पहला है कमजोरी और ठकान अगर आपको बिना कुछ काम किये ही ठकान हो रही है या फिर आपको बीते कुछ दिनों से बेवजय कमजोरी मेहसूस हो रही है तो ये बात तह है कि कहीं न कहीं आपका लीवर च्हतिग्रस्त होना सुरू हो गया है, अगर ये इस्थित कुछ दिनों से बनी हुई है तो आपको अपने लीवर की जाज करवाने की बहुत सक्त जरूरत है अगला है अपच की समस्या किया आपको खाना सही तरीके से नहीं पच रहा है, किया आपको भूख नहीं लगती है, अगर ये दोनों समस्याएं आपके साथ हो रही है तो कहीं न कहीं ये संकेत है कि आपका लीवर खराब होना सुरू हो गया है, भूख ना लगना और खाना ना पचना, लीवर से जुड़ी समस्याएं हैं, जो आपका वजन कम हो लेकिन फिर भी बेवजह आपका वजन कम होना शुरू हो गया है तो ये इस बात का संकेत है कि आपका लिवर खराब होने लगया है जी हाँ बेवजह वजन कम होना भी लिवर से जुड़ी एक परिशानी हो सकती है जिसमें आपको तुरंत डाक्टर से सलाह लेनी चाहिए अगला है तवचा पर पीला पन सही तरीके से खाना ना पचना भूख ना लगना पेट ठीक ना रहनी जैसी समस्याओं की वज़े से आपकी इसकिन का रंगत खोना सुरू हो जाता है जब आपकी इसकिन को पर्याप्त मत्रा में पोसर नहीं प्राप्त होता है तो आपकी इसकिन पीली पढ़नी सुरू हो जाती है और लीवर खराब होने लगता है इसलिए तवचा पर पढ़ने वाले पीले पन को बिल्कुल भी नजरन्दाश ना करें अगला है पेट दर्द अगर आपको खाना खाने के तुरंट बाद पेट दर्द की सिकायत रहने लगे या फिर पेट के उपर हिस्ते में दाहिनी और सुजन दिखाई दे तो ये लीवर में खराबी का एक आम संकेत है अगर आपको बीते कुछ दिनों से पेट में दर्द हो रहा है तो आपको अपने लीवर की जाच जरूर करवानी चाहिए या पर पढ़ने वाले पीले पन को बिल्कुल भी नजर अंदाश न करें अगला है पेट दर्द अगर आपको खाना खाने के तुरंट बाद पेट दर्द की सिकायत रहने लगे या फिर पेट के उपर हिस्ते में दाहिनी और सूजन दिखाई दे तो ये लीवर में खराबी का एक आम संकेत है अगर आपको बीते कुछ दिनों से पेट में दर्द हो रहा है तो आपको अपने लीवर की जाच जरूर करवानी चाहिए